हेलो क्लास 11th, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे हैं। तो गाइज हमारा जो चैप्टर है भाई वो है जीव जगत का वर्गीकरण। इसमें अभी तक हमने बहुत सारी चीज़ें जानी हैं कि भाई वर्गीकरण क्या था, पांच जगत का वर्गीकरण जो है भाई वो किसने दिया और जो पांच जगत हैं वो कौन-कौन से थे। तो भाई वो थे हमारे मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी और एनिमेलिया। ठीक है, ये हमारे पांच जगत थे। अब मैंने आपको बताया था कि मोनेरा, प्रोटिस्टा और फंजाई इन तीनों को तो आप इस चैप्टर में डिटेल में पढ़ेंगे, जबकि आपका एनिमेलिया का, आपका पादप का और साथ ही साथ जो भाई ये दो, दो चैप्टर हैं आपके अलग से हैं। क्लियर? फंजाई भी आप इसी में पढ़ेंगे। मोनेरा को हम पढ़ चुके हैं और आज हम स्टार्ट करेंगे प्रोटिस्टा को। ठीक है, इसका Part 1 है। जैसे मोनेरा को हमने Part 1 Part 2 में किया था, आज प्रोटिस्टा का Part 1 है। एंड मुझे लगता नहीं कि किसी बच्चे को कोई दिक्कत आ रही है, बिकॉज हम एक एक टॉपिक को एक क्लास में बिल्कुल क्लियर कर देते हैं। एंड आप देखते हो कि भाई 50-60 मिनट के लेक्चर्स पढ़े होते हैं एंड उसका कुछ इतना फ़ायदा नहीं होता कि भाई एक ही बात को दस-दस बार रिपीट करना एंड एक एक घंटे तक पढ़ते रहना, वहाँ पे आपको थोड़ा थोड़ा टाइम भी वेस्ट सा हो जाता है। तो यहाँ पे आपको G-science पे इस चीज़ का फ़ायदा मिलता है कि आपका जो टॉपिक होता है आप 10 से 15 मिनट में ही समझ लेते हो, बहुत अच्छे से क्लियर कर लेते हो। एंड जो बच्चे ये सोच रहे हैं कि सिलेबस कैसे होगा, तो डोंट वरी गाइज, सिलेबस तो भाई बहुत अच्छे से कंप्लीट होगा, वो भी टाइम से होगा। आपको एग्जाम आने से पहले इस चैनल पर सभी टॉपिक्स की वीडियो मिलेंगी ही मिलेंगी। क्लियर है? चलिए तो बढ़े आगे यहाँ पर। ओके, स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे एक बार टाइम टेबल बता दूं, काफ़ी को नहीं पता है। तो क्लास 11th आपकी जो क्लासेस होती हैं वो ट्यूसडे, थर्सडे एंड सैटरडे को होती हैं, यानी कि टीटीएस में आपकी क्लास होती है। और बाकी दिन आपकी मंडे, वेंसडे, फ्राइडे की बात करूँ तो 12th की क्लास होती है। जैसे कि आप सब बोल रहे हो मैम डेली क्यों नहीं होती है, तो बेटा अभी हम इतनी, अगर मैं बात करूँ हफ्ते में 3 दिन क्लास चल रही है, उसमें भी आपका पूरा सिलेबस बहुत अच्छे से मैं आपका करा सकती हूँ। क्लियर? एंड होगा भी पूरा, तो टेंशन की तो ज़रूरत नहीं है। मेरी क्लास में चिल होके रहो, कोई टेंशन की ज़रूरत नहीं है, अच्छे से पढ़ो बस। ओके ओके, जगत प्रोटिस्टा। चलिए मैं आपसे यहाँ पे पूछती हूँ, अब मुझे ये बताओ यहाँ पे कैसे जीवों को रखा गया है? हाँ जी, फटाफट से बताइए यहाँ पर कैसे जीवों को रखा गया है। जगत प्रोटिस्टा में किस प्रकार के जीव हैं, किसी को पता है? हाँ जी, जगत प्रोटिस्टा में, चलो बेटा 5 जगत थे, प्रोटिस्टा आपका दूसरे नंबर पर आता है, है ना। और यहाँ पे रखे गए हैं हमारे सारे के सारे एक कोशिकीय यूकैरियोट्स। ठीक, मोनेरा में कैसे थे बेटा? मोनेरा में जो थे वो थे हमारे एक कोशिकीय प्रोकैरियोटिक जीव। ठीक है, यानी कि हम कह सकते हैं प्रोकैरियोट्स। यहाँ पे रखे गए हैं एक कोशिकीय तो हैं, लेकिन वो यूकैरियोट्स हैं। और यूकैरियोट्स का यहाँ पे ये मतलब है कि भाई यहाँ पे सारे के सारे कोशिकांग, कोशिकांग क्या होता है भाई? कोशिका के अंग। ठीक है, सारे के सारे कोशिकांग यानी कि कोशिका के अंग। क्लियर है? कोशिका के अंग जैसे आपका ribosome, mitochondria, lysosome, Golgi body, ये सब। और प्लस यहाँ पे क्या मिलेगा? केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस। कि भाई सारे के सारे कोशिकांग यानी कि सेल ऑर्गेनेल्स तो मिल ही रहे हैं, और भाई यूकैरियोट है तो भाई खासियत क्या है कि केंद्रक मिलेगा यहाँ पर। ठीक है, और अगर केंद्रक मिल रहा है यहाँ पर तो भाई सिंपल सी बात एक और क्या कि केंद्रक झिल्ली भी आपकी यहाँ पर मिलने ही वाली है। केंद्रक झिल्ली तो केंद्रक को चारों तरफ से घेर कर रखती है। ओके, चलो तो सारे के सारे यहाँ पे कैसे जीव हैं? एक कोशिकीय यूकैरियोट्स। अब यहाँ पे जानेंगे इनके लक्षणों को। तो जैसे कि आप सबको पता है कि भाई सबसे पहले हम ये जानते हैं कि जगत कौन सा है, उस जगत में कैसे जीवों को रखा गया है, और उसके बाद हम लोग यहाँ पर जानते हैं कि भाई इन जीवों को तो रखा गया ही गया है, इनके लक्षण क्या, यानी कि बेसिक अगर हम बात करें प्रोटिस्टा की तो यहाँ पे कौन से लक्षण होते हैं। सबसे पहले एक लाइन लिखी है, ध्यान से देखिए। सभी एक कोशिकीय यूकैरियोट्स पोषण की विधि के आधार पर विटेकर ने जगत प्रोटिस्टा में सम्मिलित किए हैं। ठीक है, प्रोटिस्टा जो है भाई यहाँ पे अगर मैं बात करूं शब्द की तो किसने, अर्नेस्ट हेकल द्वारा ये दिया गया था। ठीक है, क्लियर बेटा यहाँ पर बहुत अच्छे से। अब यहाँ पे क्या सामान्य लक्षण है? नंबर वन, कैसे जीव होते हैं? ये एक कोशिकीय यूकैरियोटिक जीव हैं। कैसे जीव हैं? ये एक कोशिकीय यूकैरियोटिक जीव हैं, कुछ कॉलोनियल होते हैं इसमें। ये प्रियाएं कैसे होते हैं? जलीय जीव होते हैं, तालाब नदी के आसपास पाए जाते हैं। जलीय जीव कौन से होते हैं? जो जल में पाए जाते हैं। कोशिकीय संरचना कैसी है? यूकैरियोटिक प्रकार की होती है, यानी कि भाई सभी प्रकार के झिल्ली आबंध यानी कि झिल्ली से घिरे कोशिकांग यहाँ पर पाए जाते हैं। और बेटा अगर हम राइबोसोम की बात कर रहे हैं, राइबोसोम जो होते हैं वो दो तरीके से होते हैं।
ठीक है, राइबोसोम जो होते हैं वो दो तरीके से होते हैं, एक होते हैं हमारे सेवेंटी एस राइबोसोम, एक होते हैं हमारे एटी एस राइबोसोम। प्रोकैरियोट में जो मिल रहे थे वो सिर्फ सेवेंटी एस राइबोसोम मिल रहे थे, जबकि एटी एस राइबोसोम वहां पे नहीं मिल रहे थे। हम्म, एटी एस राइबोसोम कहाँ मिलते हैं? एटी एस राइबोसोम जो होते हैं ये सिर्फ यूकैरियोट्स में मिलते हैं। तो यहाँ पे क्या बोला गया है कि भाई इनकी कोशिका संरचना यूकैरियोटिक प्रकार की होती है, क्लियर। और इनकी कोशिका में सभी प्रकार के झिल्ली से घिरे कोशिकांग, भाई सारे के सारे मैंने बोला था प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक को आप ऐसा समझ सकते हो कि भाई दो घर हैं आपके पास, एक घर वो है जिसके पास कुछ भी नहीं है, एक घर वो है जिसके पास सब कुछ है। तो भाई यूकैरियोट की अगर हम बात करें तो यूकैरियोट कौन है जिसके पास सब कुछ है, तो झिल्ली से घिरे कोशिकांग यहाँ पर होते हैं, प्लस यहाँ पर एटीएस प्रकार के राइबोसोम होते हैं। आगे आ जाओ, गमन यानी कि चलना, अगर हम बात करें एक जगह से दूसरी जगह पर जाना, किसकी मदद से हो रहा है भाई? कूटपादों की सहायता से, कशाभिका या पक्षमाभिका द्वारा होता है। क्लियर है? क्लियर। पक्षमाभिका अगर हम सीलिया की बात करें तो इनके द्वारा होने वाला गमन तेजी से होता है। कूटपाद अमीबा में पाया जाता है, और अमीबा किसमें आता है? आपका इसी में आ जाता है। नेक्स्ट, पोषण की विधि प्रकाश संश्लेषी होते हैं। प्रकाश संश्लेषी कैसे कि भाई अपना खाना वो खुद से बनाते हैं, क्यों? क्योंकि वो प्रकाश को अवशोषित कर लेते हैं। होलोजोइक होते हैं, यानी कि भाई पहले खाने को खाएंगे, ठीक है, फिर उसको क्या करेंगे? डाइजेस्ट करेंगे, यानी कि उसको पाचित करेंगे। परजीवी भी होता है यहाँ पर। परजीवी कैसे बेटा? एक जीव जो होता है वो दूसरे पर डिपेंड होता है, बिना मारे क्या करता है, उससे अपना भोजन लेता है। अब यहाँ पे अगर मैं युगलीना की बात करती हूँ बेटा, युगलीना जो है इसको बोला जाता है पादप यानी कि प्लांट और यानी कि पादप और जंतुओं के बीच की कड़ी, ठीक है, किस किस के? पादप और जंतुओं के बीच की कड़ी। क्यों बोलते हैं ऐसा इसके लिए? किसी को पता है क्यों बोलते हैं? तो देखो इसको ऐसा इसलिए बोला जाता है क्योंकि, पता है किसी को? पता है? देखो होता क्या है कि भाई देखो, जब बेटा आपके पादप की बात कर रही हूँ, वो अपना खाना खुद से बनाते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करके, प्रकाश को अवशोषित करके। तो युगलीना भी ऐसे करता है। युगलीना जब उसे प्रकाश मिलता है तो वो क्या करता है, उस समय तक अपना खाना खुद से बनाएगा, लेकिन जिस समय उसे प्रकाश नहीं मिलता अब वो दूसरे जीवों पे डिपेंड हो जाता है। अब किसके लिए? अपने पोषण के लिए। तो इसीलिए इसको बोला जाता है पादप और जंतुओं के बीच की कड़ी। तो अगर कोई आपसे पूछे कि पादप और जंतुओं के बीच की कड़ी कौन सी है, तो आप बिल्कुल बोल पाओगे यहाँ पे कौन है, युगलीना।
ठीक है। नेक्स्ट, प्रजनन यानी कि जनन की हम बात करें, अलैंगिक और लैंगिक प्रकार का होता है यानी कि भाई आपका यहाँ पे हम अगर अलैंगिक की बात करें यानी कि असेक्सुअल भी हो सकता है, लैंगिक यानी कि सेक्सुअल भी हो सकता है। ओके है, क्लियर बिल्कुल। कुछ भाई आपके अगर हम परजीवी बात करें, कुछ आपके रोग उत्पन्न कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो कुछ परजीवी प्रोटिस्ट आपके रोग उत्पन्न करते हैं, जैसे पेचिश हो गया, अनिद्रा रोग हो गया, मलेरिया, ये सब चीजें। क्लियर। तो ये क्या थे भाई, कुछ आपके बेसिक लक्षण थे, यानी कि भाई ये थे अभिलक्षण या आप कह सकते हो लक्षण जो प्रोटिस्टा जगत के थे। मोनेरा पूरा कंप्लीट हो चुका है, हमने प्रोटिस्टा को आज स्टार्ट किया है एंड प्रोटिस्टा में जाना कैसे जीव आते हैं, जाने उनके लक्षणों को कि भाई इसमें अगर जो जीव हैं उनमें ये लक्षण यहाँ पे पाए ही जाएंगे। अब यहाँ पे इसको भी बांटा गया है, तो जगत प्रोटिस्टा वर्गीकरण यानी कि भाई यहाँ पे जो आपका प्रोटिस्टा जगत है उसको कैसे बांटा गया है। तो जगत प्रोटिस्टा का क्या है बेटा, यहाँ पे आपका वर्गीकरण है, देख लीजिए यहाँ पे बांटा गया है किसमें, क्राइसोफाइट्स में, डाइनोफ्लैजिलेट्स में, यूग्लिनॉइड में, अवपंक कवक में और प्रोटोजोआ में। इन सबको हम एक एक करके डिटेल में पढ़ेंगे, जिसमें हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे नंबर वन क्राइसोफाइट्स को, लेकिन आज स्टार्ट नहीं करेंगे। क्लियर है? तो जो प्रोटिस्टा में बहुत सारे जीव हैं उनको भी अलग से बांटा गया कि भाई इनको इसमें रखो, इनको इसमें। तो किस किस में बांटा गया है, इन भागों में, क्राइसोफाइट्स, ठीक है, डाइनोफ्लैजिलेट्स, यूग्लिनॉइड, अवपंक कवक और प्रोटोजोआ में। तो यहीं तक हम आज रोकेंगे एंड इसको आप फटाफट से अपने नोट्स में क्या करना है भाई, आप जहाँ पे भी अपने नोट्स बना रहे हैं इन पॉइंट्स को भी वहाँ पे ऐड कर लेना है। जहाँ पे नोट्स बना रहे हो उसी के नीचे लिखना स्टार्ट कर दें ताकि नोट्स आपके रेडी साथ साथ होते रहें, लास्ट टाइम पर आपको किसी से नोट्स मांगने की दिक्कत ना हो। क्लियर है? तो आई होप क्लियर हुआ है लक्षण क्या होते हैं। तो आज की क्लास में हमने जाना कि प्रोटिस्टा में कैसे जीवों को रखा है, इनके अभिलक्षण क्या और कैसे बांटा गया है। नेक्स्ट क्लास में हम क्या स्टार्ट करेंगे, आपके क्राइसोफाइट्स को। ओके, एक एक करके पढ़ेंगे ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना आए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अच्छे से पढ़ाई कीजिए।